वो आपको सामने है सब कुछ, लूट मचाई है हर किसी। आप मुजफ्फरनगर में 35 घरों में घुस के सामान तोड़ा है, घर का सामान तोड़ा है, जेवर लूटे गए हैं, पैसा लूटा गया है, सबकी आंखों के सामने है, सबने देखा है। एनडीटीवी, एनडीटीवी इंडिया ने पूरा बाकायदा दिखाया है। कर देना, अरे हम बोल रहे, भाई हम बोल रहे हैं, खूब खुल के बोल रहे हैं, सारी वीडियो ना देखी हो तो देख ले। रघुराज सिंह हो या कोई कोई भी सिंह हो, भानु प्रताप सिंह सामने है, पहले दफन करके दिखाओ तब पता लगेगी तुम्हें। करो ना, ये गीदड़ भभकियां हमने बहुत देखी, बहुत से आए और चले गए इस दुनिया में। हिटलर जैसों का नाम नहीं रहा, ये रघुराज और ये जो भी राज हैं, नाम में ही राज लिखा होगा, वैसे कुछ होता नहीं है। ये धमकियों से डरने वाला नहीं है इस देश का कोई भी व्यक्ति।
सर, जैसे कि हम हम सभी हम सभी जान सकते हैं और हम हमें पता भी है कि जब सड़कों पे जब वकील आते हैं तो वाकई में कोई भारी समस्या होती है। क्या हम मान लें, क्योंकि आप लोग तो हकीकत में आप लोग लॉ भी पढ़े हुए हैं और आप लोग बिल्कुल भी कानून को जानते भी हैं, तो क्या आप हम ये मान लें कि वाकई में इस सिस्टम में ही प्रॉब्लम है?
नहीं, निश्चित रूप से न केवल आप मान लें, इस पूरे देश को, जनता को मान लेना चाहिए कि अगर वकील सड़क पे हैं तो स्थिति बहुत गंभीर है। और वकील ऐसे ही सड़क पे नहीं आ जाता। आखिर हम वकील हैं, संविधान को बचाने की जो जिम्मेदारी है वो हमारी भी है, केवल कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट की नहीं है, वकीलों की भी जिम्मेदारी है। और आप इस तरह से देखें कि केवल संविधान को नहीं, इस देश के लोकतंत्र को बचाने की जिम्मेदारी है। आपने देखा कि साल भर पहले जब चार सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर जजेस थे उन्होंने आके कहा कि देश का संविधान खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में है, तो उसकी गंभीरता का उसी समय एहसास हो जाना चाहिए था। लेकिन धीरे धीरे अब लोगों को भी समझ में आ रहा है और आज जो लोग कभी संविधान को पढ़ते नहीं थे आज संविधान को सर पे लेके चल रहे हैं। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के विषय में जिनके प्रति जिन जिन लोगों में कोई श्रद्धा नहीं थी, आज उनका फोटो सर पे लेके चल रहे हैं। तो ये गंभीरता समझ में पूरे देश नहीं दुनिया के आ जाना चाहिए कि वकील अगर सड़क पर है तो वाकई में कोई बहुत गैर संवैधानिक, गैर कानूनी काम हुआ है। और गैर संवैधानिक क्यों है, मैं इसको आपको बताता हूं। देखिए, हमारा देश एक सेकुलर देश है और सेकुलर देश में क्या है, हर धर्म, हर संप्रदाय के व्यक्ति को अपना धर्म मानने और उसका पालन करने और उसकी अभिव्यक्ति का पूरा अधिकार है। और संविधान ने जो सरकार है उसको यह आदेश दिया है कि सरकार किसी के भी साथ धर्म, जाति, संप्रदाय, लिंग, क्षेत्र और भाषा के आधार पर किसी तरह का भेदभाव नहीं करेगी। आप नागरिकता दे रहे हैं, नागरिकता दे रहे हैं आप अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के जो लोग हैं उन लोगों को नागरिकता दे रहे हैं आप, पर उनमें से किन किन को दे रहे हैं आप? हिंदू को, सिख को, बौद्ध को, ईसाई को, जैन को, पारसी को। आप मुस्लिम को क्यों नहीं दे रहे? तो आप मुस्लिम के साथ भेदभाव कर रहे हैं। क्योंकि एक मिनट, संविधान जो है ये अनुच्छेद चौदह अगर आप पढ़ेंगे तो इक्वलिटी की बात करता है, वो हर व्यक्ति के लिए है।
नागरिक के लिए ही नहीं, हर व्यक्ति के लिए है। हर व्यक्ति को आप समानता का अधिकार देंगे आप। तो आप सबको नागरिक ले रहे हैं। वैसे भी इस कानून की जरूरत नहीं थी, नागरिकता कानून देश में पहले से ही है, 1955 से ही है। आप उसी में सबको दे रहे थे, पहले भी दे रहे थे, अभी भी बहुत लोगों को दिया गया, साढ़े पाँच सौ मुस्लिमों तक को दिया गया जो इसी सरकार ने दिया है। तो दिक्कत क्या थी? लेकिन इसको अपना हिंदू मुस्लिम एजेंडा जो है वो फैलाना था। सो वकीलों की ये बात समझ में आ रही है, वकील ये समझता है कि आप एक तो गैर संवैधानिक काम कर रहे हैं, जो इसका सेकुलर ढांचा है, जो इसकी प्रियम्बल में ही है, प्रियम्बल इसका मूल ढांचा है, जो केशवानंद भारती और मिनर्वा मिल्स और इंदिरा गांधी वाले मैटर में जो बाकायदा एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने लगातार कहा है, सो आप इसके सेकुलर ढांचे को खत्म कर रहे हैं। इसका जो समानता का जो अधिकार, मूल अधिकार है, आप उसको आप खत्म कर रहे हैं। केवल नागरिक को नहीं, व्यक्ति को मूल अधिकार समानता का दिया गया, उसे आप खत्म कर रहे हैं। सो इस तरह इन सारी चीजों को आप संविधान पर हमला लगातार कर रहे हैं, कैसे बर्दाश्त करेंगे? सो वकीलों की ये समझ में आ गया है। और इसके अलावा आप देखिए कि जो तीनों सेनाएं हैं, भारत की तीन, तीनों सेना, वायुसेना, थल सेना और नौसेना, इन तीनों सेनाओं के ऊपर आपने एक चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बिठा दिया। तीनों सेनाओं का पहले सुप्रीम कमांडर कौन था? राष्ट्रपति। अब आपने इन तीनों के ऊपर एक बिठा दिया और उसके, उसको आपने सीधा प्रधानमंत्री के प्रति आपने उत्तरदायी बना दिया। इसका मतलब यह है संवैधानिक रूप से जो तीनों सेनाओं का सुप्रीम कमांडर राष्ट्रपति था, उसने आप, उसको आपने साइड कर दिया। और ये जो था ये इसीलिए था कि अगर प्रधानमंत्री आप से बाहर हो जाए या जो है इतना तानाशाह हो जाए तो उसको बैलेंस किया जा सके, इसलिए सेनाओं को बिल्कुल, और सेना भी इकट्ठी ना हो जाए, मिल ना जाए, उनका भी मिसयूज ना हो, इसलिए उनको अलग-अलग रखा गया था। ये बहुत तरीके से बैलेंस बना रहा है, इसलिए बनाया गया। लेकिन सरकार की नीयत क्या है? सेनाओं को आपने कब्जे में ले लिया, प्राइम मिनिस्टर के सीधे अंडर में आ गई, तो आप क्या चाह रहे हैं? आप CAA कर रहे हैं, आप उसके बाद में एनपीआर लगातार आपने शुरू कर दिया। एनपीआर एनआरसी की पहली कड़ी है, हम सब इस बात को जानते हैं, वकील से ज्यादा तो कोई जान नहीं सकता। और आप डिटेंशन कैंप बनाते चले जा रहे हैं, छह डिटेंशन कैंप आपने आसाम में बना लिए, आप आसाम में और डिटेंशन कैंप बनाने के लिए सत्ताईस हजार करोड़ रुपए आप खर्च करने वाले हैं। इसके अलावा आपने बेंगलोर में एक डिटेंशन कैंप बना लिया, पैंतीस जगह कर्नाटका में आपने चिन्हित करनी है जहां डिटेंशन कैंप आप बना रहे हैं। महाराष्ट्र में आपने विशेषकर बॉम्बे में भी आपने कुछ बिल्डिंग्स, अगर डिटेंशन कैंप तब तक नहीं बन पाए तो बिल्डिंग्स आपने चिन्हित कर ली हैं कि उनको डिटेंशन कैंप के रूप में आपने इस्तेमाल करें। तो आप करना क्या चाह रहे हैं? सरकार क्या कहकर आई थी? सरकार कहकर आई थी कि लोगों को रोजगार देंगे, महिलाओं को सुरक्षा देंगे, बड़े-बड़े नारे दिए थे, और काला धन और भ्रष्टाचार को खत्म करेंगे, किसानों की आय दुगनी करेंगे, मजदूरों को फायदा करेंगे, शिक्षा को बढ़िया बनाएंगे। बिल्कुल कॉर्पोरेट, अभी तो एक और नहीं और बहुत कुछ डूबेगा, एक ही बैंक नहीं है, बहुत कुछ डूबेगा। और जिस तरह से इनकी नीति है उसमें ये पूरे देश को डुबाने में लगे हैं। बैंक की तो बात ही छोड़ दी, बैंक की एक छोटी सी कड़ी हो गई। सरकार की नीति वही है, वो सब उस पर लगातार वही काम कर रही है। तो हम सब इस बात को समझ रहे हैं, वकील इस बात को समझ रहा है कि सरकार का एजेंडा क्या है। और जब गोलवालकर कहता है कि हिटलर से सीखना चाहिए और इनका बंच ऑफ थॉट्स जो आरएसएस का मुख्य वो है, इनका ग्रंथ है जिसमें, जिसके आधार पर ये सारा करते हैं, इस सबको हम लोग समझ रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र का आपका एजेंडा है। हम किसी हालत में हिंदू राष्ट्र का एजेंडा यहाँ पर लागू नहीं होने देंगे, क्योंकि जो हिंदू हैं, यहाँ पे कितने लोग हिंदू हैं, जो वकीलों में आप संख्या देखें, बड़ी संख्या हिंदुओं की संख्या है। वो ये समझ रहे हैं कि हिंदुओं का नाम लेकर ये हिंदुओं को बदनाम कर रहे हैं। ये हिंदुओं का एजेंडा नहीं है, हिंदू राष्ट्र की बात नहीं कर रहे, ये मनु राष्ट्र बनाने की बात कर रहे हैं, मनुस्मृति लागू करने की बात कर रहे हैं, जिसमें इंसान इंसान के बीच में भेद है, महिलाओं को पैर की जूती के नीचे रखा जाता है, उनको किसी किस्म का अधिकार नहीं है, उनको केवल एक भोग की वस्तु समझा जाता है। और इतनी बड़ी आबादी S C, S T, OBC जिसको शूद्र में जो आते हैं, उनको पूरी तरह से पहले की तरह दफन करना चाहते हैं, अपना गुलाम बनाकर रखना चाहते हैं। ये सारी चीजें पढ़े लिखे वकीलों की समझ में आ रही हैं, इसलिए पूरा वकील समुदाय सड़क पर है। और मैं आपको बता देना चाहता हूं, केवल अभी तो दिल्ली के साथी हैं, पूरे देश के वकील जुड़ेंगे, इकट्ठा होंगे, हम सब साथियों को जोड़ेंगे और पूरे देश में वकील समाज जबरदस्त तरीके से प्रदर्शन करेगा, सरकार का विरोध करेगा, पूरा डट कर मुकाबला करेगा। आर पार की लड़ाई है और वकील साथी भी जनता के साथ कंधे से कंधा मिलाकर इस लड़ाई को लड़ेंगे।
सर, जो CAA है, जो नागरिकता देने का जो मामला है कि जो गैर मुस्लिम है उनको मिलेगा, तो सरकार ये कैसे चिन्हित करेगी कि ये मुस्लिम है या नहीं है? क्योंकि अगर उनके पास कागजात नहीं है तो ये कैसे तय होगा कि ये किस धर्म से है?
देखिए अरुण जी, ये सारी की सारी चीजें सब जान रहे हैं कि सरकार का एजेंडा क्या है। आप मुझे बताइए कि आधी से अधिक आबादी इस देश की अनपढ़ है, गरीब है, उसके पास कागज नहीं है। अगर आप मेरे से मांगने लगो तो शायद मैं अपने दादाजी का जो कागज वो नहीं दे पाऊंगा कि वो कहाँ पैदा हुए, उनकी जन्मतिथि क्या है। जब अगर मेरा ये हाल हो सकता है तो उस अनपढ़ आबादी का क्या है। ये सरकार का एजेंडा जो है वो एजेंडा हिंदू मुस्लिम करने का है। हम सब इन सारी चीज़ों को समझ रहे हैं, हिंदू मुस्लिम करके पोलराइज करना चाहते हैं। और ये जो CAA है ना, इसमें मुस्लिम को जो टारगेट किया है, ये केवल मुस्लिम तक नहीं है, मुस्लिम को तो सीधे सीधे निशाना बनाया जा रहा, लेकिन मार बहुत दूर तक होनी है। S C, S T, OBC कोई बचना नहीं है। जो सर उठाएगा उसका सर कलम कर दिया जाएगा और जो जिंदा रहना चाहेगा वो गुलाम बनकर रहेगा। ये इनकी नीति है। और डिटेंशन कैंप का जो इस्तेमाल होने वाला है, जो भी सरकार के खिलाफ बोलेंगे, उन लोगों की ये एनआरसी के माध्यम से एनपीआर जिसके माध्यम से एनआरसी का रजिस्टर तैयार होगा, इसमें बाकायदा चिन्हित होगा, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन मांगी जा रहे हैं उस इन्फॉर्मेशन में केवल आपका पता नहीं है, आपके घर की पूरी डिटेल्स हैं, आपके बैंक अकाउंट्स हैं, आपकी ज़मीन के सारी चीज़ें हैं, सब कुछ मांगा जा रहा है। इसलिए जो व्यक्ति बोलेगा और सबको ही चिन्हित कर रहे हैं, जैसे मेरा जैसा आदमी है, मुझे इन्होंने चिन्हित कर रखा है कि कोई भी बात होगी तो भैया इसको निशाने पर रखो क्या है। तो जैसे ही एनआरसी करेंगे, जो व्यक्ति नागरिक नहीं रहेगा, नागरिकता खत्म, उसका वोटिंग राइट खत्म, और जैसे ही वोटिंग राइट खत्म तो आप इलेक्शन भी नहीं लड़ सकते हैं। तो उस सारा पूरी तरह से करेंगे। और जब नागरिक नहीं है तो आपके बैंक अकाउंट सीज कर दिए जाएंगे, आपकी प्रॉपर्टी सीज छीन ली जाएगी और उसके बाद में आपको डिटेंशन कैंप में डाल दिया जाएगा। और जिंदा रहना चाहते हैं तो इनके टुकड़ों पर आप जिंदा रहेंगे और नहीं तो आपको खत्म कर दिया जाएगा। ये इनका प्लान है। हम इन सारी चीज़ों को समझ रहे हैं। सरकार ये ना समझे कि हम इस बात को समझ नहीं रहे हैं। हम तुम्हारी सोच क्या है, क्यों तुम कर रहे हो और क्यों इतनी जल्दबाजी में हो आप। दस तारीख को नोटिफिकेशन हुआ है और आपने कल देखा, पता लगी कि सैंतीस हजार लोग यूपी में चिन्हित भी कर लिए गए जिनको कि नागरिकता देने की बात है। क्यों इतनी हड़बड़ी में है सरकार? और ये हड़बड़ी इसकी आज से नहीं है, जिस समय दोबारा 2019 में चुनकर आई, आपने शुरू से देखा होगा, जैसे इन्होंने जो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है उसको ख़त्म किया, उसके बाद यूएपीए लेके आए, उसके बाद 370 किया, एनपीए जिसको इन्होंने जो एनआईए है उसको इन्होंने पावर दी। लगातार ये सारे के सारे काम कर रहे हैं, सरकार को मालूम है। और मैं तो बिल्कुल बहुत, मैं बिल्कुल क्लियर हूँ और मैं आपके माध्यम से लोगों को भी बताना चाहता हूँ कि मोहन भागवत ने कहा है कि 2024 में वो हिंदू राष्ट्र घोषित करेंगे। मैं कहता हूं ये 2021 में कर देंगे। और इनके एक जो एमपी है, शायद उसने कहा भी है कि हम 2021 में करेंगे। तो मैं ये मानता हूं समाज के पास, लोगों के पास, इस देश की जनता के पास केवल एक साल है। घर में बैठने का समय नहीं है, घर से बाहर निकलो, इकट्ठे हो और पूरी ताकत के साथ हर जगह इस सरकार का विरोध करो, चाहे जो हो जाए। अगर देश को बचाना है, अपने बच्चों का भविष्य बचाना है, अपने जो परिवार है उसको बचाना है, उसके लिए सड़क पर आना पड़ेगा, इकट्ठा होकर आना पड़ेगा, कदम से कदम और कंधे से कंधा मिलाकर लड़ना पड़ेगा।
yogi के खिलाफ बोल रहे हैं, कहा जा रहा है कि जो रघुराज सिंह है जो bjp के नेता, वो कह रहे हैं कि वो जिंदा दफन कर दो।
कर देना। अरे हम बोल रहे, मैं हम बोल रहे हैं, खूब खुल के बोल रहे हैं, सारी वीडियो ना देखी हो तो देख ले। रघुराज सिंह हो या कोई कोई भी सिंह हो, भानु प्रताप सिंह सामने है, पहले दफन करके दिखाओ तब पता लगेगी तुम्हें। करो ना। ये गीदड़ भभकियां हमने बहुत देखी, बहुत से आए और चले गए इस दुनिया में। हिटलर जैसों का नाम नहीं रहा। ये रघुराज और ये जो भी राज हैं, नाम में ही राज लिखा होगा, वैसे कुछ होता नहीं है। ये धमकियों से डरने वाला नहीं है इस देश का कोई भी व्यक्ति।
अगर हिम्मत है तो दफन करके दिखाओ। हमें मालूम है तुम अंदर से डरे हुए हो और तुम कमजोर, और तुम्हें मालूम है देश की जनता तुम्हारे खिलाफ है, इसलिए धमकियां दे रहे हो और तुम यही डर का माहौल पैदा करना चाहते हो। लेकिन अब इस डर से बहुत आगे निकली सारी चीजें। आपने देखा नहीं, लोगों को भी मैं कहना चाहता हूं, डर के आगे जीत है। यस, ये है चीज।
सर, CAA और एनआरसी को लेकर जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उसमें तेईस के करीब लोगों की मौत हुई, जिसमें प्रियंका गांधी उनके घर पे गई तो उनको आतंकवादी व दंगाई जो है यूपी सरकार और
देखिए यूपी सरकार, देखिए वो कुछ भी कहें, हम भी गए थे मुजफ्फरनगर में और मेरठ में, हम भी देख के आए हैं। मेरठ में वो छह लोग जो मरे हैं, छह बच्चे मरे हैं, वो 19 साल से 25 साल के बच्चे हैं और उनमें से दो बच्चों को सर में गोली लगी है, बाकी चार को सीने में गोली लगी है। और सीने में और सर में गोली लगने का मतलब यह है कि उनको निशाना करके मारने के लिए, मारने के लिए गोली चलाई गई है, उनकी हत्या की गई है। अन्यथा पुलिस का एक तरीका होता है, लोगों को अगर भगाना है तो पहले आप उनको चेतावनी दें, उसके बाद आप वाटर कैनन का इस्तेमाल करें, उसके बाद आप लाठी चार्ज करें, और वो भी हल्का, और जब नहीं भागते हैं तो थोड़ा तेज, और नहीं भागते हैं तो तब आप उन्हें चेतावनी देके पहले हवाई फायर करेंगे और फिर आप जो पेलेट गन वो बुलेट्स हैं उनको चलाएंगे, और तब नहीं है तब गोली चलाएंगे, और वो भी आप पैरों पे चलाएंगे ताकि लोग गिर जाएं और डर के भाग जाएं। सीने पे अगर गोली लग रही है, सर में अगर गोली लग रही है, तो वो इसका मतलब है कि आपने जानबूझकर गोली चलाई है लोगों को मारने के लिए, दहशत फैलाने के लिए। इसलिए मैं कहता हूं जिन्होंने भी काम किया है वो हत्यारे हैं, कातिल हैं। और जब सही समय आया तो मैं समझता हूं सरकार को भी, नहीं तो वक्त आएगा जब उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज किए जाएंगे बाकायदा।
मुजफ्फरनगर में दहेज का सामान तक पुलिस ने लूटा और बिजनौर में सुलेमान नामक जो है यूपीएससी का छात्र की गोली
वो आपको सामने है सब कुछ, लूट मचाई है हर किसी। आप मुजफ्फरनगर में 35 घरों में घुस के सामान तोड़ा है, घर का सामान तोड़ा है, जेवर लूटे गए हैं, पैसा लूटा गया है, सबकी आंखों के सामने है, सबने देखा है। एनडीटीवी, एनडीटीवी इंडिया ने पूरा बाकायदा दिखाया है। तो ऐसा नहीं है, सरकार सारा जो कुछ भी बुरे से बुरा कर सकती है वो कर रही है, लेकिन ये डराने की कोशिश है, पर जनता अब डरेगी नहीं किसी हालत में।
CAA और एनआरसी में लेकर जो।